बिहार में दही चूड़ा भोज के पर्याय हैं जदयू के प्रदेश अध्यक्ष वशिष्ठ नारायण सिंह। किंतु आयोजन की शुरुआत लालू प्रसाद यादव ने उन्नीस सौ चौरानवे पिचानवे में की थी, तब वह मुख्यमंत्री थे। उसी साल जॉर्ज फर्नांडिस के नेतृत्व में नीतीश कुमार जनता दल से अलग हो गए। लालू ने आम लोगों तक पैठ बढ़ाने के लिए दही चूड़ा भोज का आयोजन किया। इसकी मीडिया में खूब चर्चा हुई और उत्साहित लालू ने परंपरा बना डाली। पटना में संक्रांति पर हर साल दो दिन का आयोजन होने लगा। एक दिन नेता कार्यकर्ताओं के लिए, अगले दिन झुग्गी झोपड़ी वालों के लिए। मुख्य अतिथि होते थे congress के वरिष्ठ नेता एवं पूर्व स्पीकर राधानंदन झा और राजू सिंह। मुख्यमंत्री आवास से सटे झुग्गियों के लोगों को लालू प्रेम से बुलाते और खुद से परोसकर खिलाते। बाद में लालू की परंपरा को पूर्व केंद्रीय मंत्री रघुवंश प्रसाद सिंह ने भी अपनाया, परंतु उन्होंने इसे पत्रकारों तक सीमित रखा। जदयू नेता वशिष्ठ नारायण सिंह ने इस परंपरा को दिल्ली तक पहुंचाया। उसके बाद तो रामविलास पासवान समेत कई लोगों ने अपनाया। पहला दृश्य, तारीख 12 जनवरी 2018 और स्थान रांची हाईकोर्ट। चारा घोटाले में जेल में बंद लालू प्रसाद की जमानत को अदालत ने खारिज कर दिया तो उन्होंने गुहार लगाई, हुजूर जमानत नहीं दीजिएगा तो दही चूड़ा भोज कैसे देंगे? हजारों लोग आते हैं, हम नहीं रहेंगे तो बेइज्जती होगी। जज शिवपाल सिंह का जवाब, चिंता ना कीजिए, हम लोग यहीं दही चूड़ा खाएंगे। लालू प्रसाद की हाजिर जवाबी देखिए, बोले नहीं हुजूर, मेरे साथ भोज खाने पर लोग आपको भी बदनाम कर देंगे। दूसरा दृश्य, 14 जनवरी 2017 और स्थान पटना में लालू प्रसाद का आवास। महागठबंधन की सरकार थी, मगर राजद और जदयू में तनातनी थी। माना जा रहा था कि लालू के दही चूड़ा भोज में नीतीश कुमार आने से परहेज कर सकते हैं, मगर नीतीश आए और rabri devi ने अच्छी खातिरदारी की। खुद दही चूड़ा तिलकुट परोस कर उन्हें खिलाया। लालू ने नीतीश को दही का टीका लगाया और मीडिया को बताया कि भाजपा के जादू टोने का असर अब नहीं होगा। तीसरा दृश्य, तारीख 14 जनवरी 2015, स्थान दिल्ली में रामविलास पासवान का आवास, दही चूड़ा भोज का आयोजन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने सहयोगियों नितिन गडकरी और प्रकाश जावड़ेकर के साथ पहुंचते हैं और दही चूड़ा भोज में शिरकत करते हैं। बिहार में विधानसभा चुनाव से पहले नरेंद्र मोदी का पासवान के भोज में पहुंचने का संकेत साफ था कि लोकसभा चुनाव में लोजपा के साथ भाजपा का गठबंधन विधानसभा में भी चलता रहेगा। मगर संक्रांति के आसपास दही चूड़ा भोज के दौरान बिहार के सियासी गलियारे में इस तरह के उदाहरण हर साल निकल आते हैं। करीब दो हफ़्ते तक सियासत के दोनों खेमों में दावतों का दौर चलता है। भीड़ भी खूब होती है। कोई टिकारी से गुड़ का तिलकुट मंगाता है तो कोई गंगा के दियारा इलाके से मलाई समेत दही। भागलपुर के कतरनी चावल से बनाए गए चूड़ा की चर्चा भी छाई रहती है। हफ़्ते भर पहले से ही भोज की तैयारियों की खबरें छपने लगती हैं कि किसके यहाँ कब भोज है, राजद खेमे के भोज में क्या है और जदयू के खेमे में क्या है, भाजपा ने कैसी तैयारी कर रखी है, congress की ओर से भोज का खर्चा कौन उठा रहा है, लालू प्रसाद के न्योते को नीतीश कुमार स्वीकार करेंगे या नहीं, सुशील मोदी का क्या स्टैंड होगा, rabri devi के बुलावे पर भी जाएँगे या नहीं, किसके आवास में कितनी भीड़ होगी, जैसे दावे समाचारों में फ्लैश होने लगते हैं। विभिन्न दलों के कार्यकर्ताओं को भी इस पल का बेसब्री से इंतजार होता है, क्योंकि दावत के दौरान वैसे दरवाजे भी खुल जाते हैं जो सामान्य दिनों में सिर्फ़ मंत्री और विधायकों और अति वीआईपी के लिए ही खुलते हैं। दावत के दौरान बड़े नेताओं के आवासों में प्रवेश के लिए आम लोगों को भी इजाजत लेने की जरूरत नहीं होती है। यही वह मौका होता है जब अदना कार्यकर्ता का भी सख्त और अनुशासन के नाम पर रिजर्व रहने वाले अपने आला कमान से सहज तरीके से मिलना जुलना हो जाता है। मगर बिहार में इस बार ऐसे आयोजनों के अतीत की यादों के सहारे ही मकर संक्रांति गुजरने वाली है। कोरोना के खतरे ने राजनीतिक और सामाजिक मिलन की एक अच्छी परंपरा पर ब्रेक लगा दिया है। दोस्तों दुश्मनों के बीच का फासला मिटाने वाले इस भोज का आयोजन इस बार नहीं होने जा रहा है, इसलिए इसकी यादें हर बार से इस बार ज्यादा आ रही हैं।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।